दोस्तों, उस वक्त Suryakumar Yadav भी Ashutosh Sharma की लाजवाब बल्लेबाजी के आगे नतमस्तक हो गए, जब Ashutosh Sharma ने अकेले ही पंजाब को जीत दिलाने की कसम खाई थी और उन्होंने मैदान पर तूफान मचा दिया। जी हां दोस्तों, पंजाब और मुंबई के बीच खेले गए मुकाबले में जब पंजाब की टीम मुंबई द्वारा दिए गए 193 रनों के टारगेट का पीछा कर रही थी, तो महज 14 रन पर ही पंजाब के 4 बल्लेबाज आउट हो गए थे। यहां से सभी को लगा कि मुंबई इस मुकाबले को लगभग 100 रनों से जीतेगी, लेकिन दोस्तों फिर मैदान पर आता है Ashutosh Sharma नाम का तूफान। आज इस बल्लेबाज ने मुंबई के हर एक गेंदबाज को खूब जमकर पीटा और देखते ही देखते इस बल्लेबाज ने महज 20 गेंदों में ही अपनी 50 पूरी की और इनकी इस पारी के दम पर पंजाब जीत के बेहद करीब पहुंच चुका था। 18 गेंदों में पंजाब को जीत के लिए महज 25 रन चाहिए थे और ये बल्लेबाज 28 गेंदों पर 61 रन बनाकर बल्लेबाजी कर रहा था। लेकिन तभी 17वें ओवर की पहली गेंद पर Ashutosh Sharma कैच आउट हो गए और मुकाबला यहां से एक बार फिर से फंस गया और अंत में मुंबई ने इस मुकाबले को 9 रनों से जीत लिया। दोस्तों, जब तक ये बल्लेबाज मैदान पर था तब तक मुंबई के खिलाड़ियों की सांसें अटकी हुई थी। आज ये बल्लेबाज Suryakumar Yadav से भी खतरनाक शॉट खेल रहा था। दोस्तों, Ashutosh Sharma की लाजवाब बल्लेबाजी देखकर खुद Suryakumar Yadav भी हैरान थे और मुकाबले के बाद Suryakumar Yadav Ashutosh Sharma से मिले, उनकी तारीफ की और उनके सामने हाथ जोड़े। लेकिन दोस्तों, आप Ashutosh Sharma के इस बेहतरीन पारी पर क्या कहना चाहोगे? हमें कमेंट करके जरूर बताएं।